आप बताएं कि पाकिस्तान उस तरह से काम कर पा रहा है अपने अपने डिफेंस सिस्टम को लेकर, जिस तरह के पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है, पॉलिटिकल इश्यूज चल रहे हैं, क्या समझते हैं आप पाकिस्तान कहाँ चल रहा है इस टाइम?
जी फर्स्ट
दूसरी चीज़ों को पॉइंट आउट करने से बेहतर है कि हमारा मुल्क के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, जैसे अगर बात करें गोल्ड बहुत ज़्यादा है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिस पर हम काम कर सकते हैं, लेकिन हम लोग काम नहीं कर रहे।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों भारत एक बार फिर से चाइना और पाकिस्तान जैसे देशों पर भारी पड़ने वाला है और इस बार पाकिस्तान जैसे देश भारत के सामने एक सेकंड भी नहीं टिकने वाले।
आप बताएं कि पाकिस्तान उस तरह से काम कर पा रहा है अपने अपने डिफेंस सिस्टम को लेकर, जिस तरह के पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है, पॉलिटिकल इश्यूज चल रहे हैं, क्या समझते हैं आप पाकिस्तान कहाँ चल रहा है इस टाइम?
जी फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं ये कहूँगा कि इस टाइम जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है उनका और प्लस हमारे जो इंडियन हैं मोदी साहब, इनकी तो बड़ी अच्छी पैचअप है, तो ये अवेल करना चाहेंगे क्योंकि अगर इंडिया इस चीज़ का स्टेप ले रहा है तो पाकिस्तान कभी किसी चीज़ में पीछे नहीं रहेगा।
इंशाल्लाह।
तो अगर एक अच्छी चीज़ है हमारे डेल क्या कहते हैं सेल्फ डिफेंस के लिए हवाले से, तो फिर हमें इसको चाहिए कि इंडिया से पहले हम इसको पिक कर लें।
एग्जैक्टली।
और इसमें जितनी भी हमारी हिफाजत है सरहदों की, हमारे मुल्क की, तो हमारे मुल्क को चाहिए कि इसको
अब हाल ही में भारत ने अपना made in India drone Tapas launch कर दिया है, जिसे कि डी आर डी ओ द्वारा विकसित किया गया है और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा की जाएगी। तपस एक संस्कृत का शब्द है जिसका मतलब होता है तेज गर्मी और इस मेड इन इंडिया ड्रोन का नाम तपस इसीलिए रखा गया है कि ये अपनी गर्मी से दुश्मन को जलाकर राख कर सके। तपस ड्रोन में दुनिया के सबसे घातक हथियारों और आविष्कारों का उपयोग किया गया है, जो कि दुश्मनों को मिनटों में ही नस्ते नाबूद कर सकता है। वास्तव में तपस ड्रोन रुस्तम टू का एक एडवांस वर्जन है। तपस ड्रोन की खासियत यह है कि इसकी लंबाई इकतीस फीट है और इसकी जो चौड़ाई है वो सड़सठ फीट है। इसमें टर्बोप्रॉप टाइप इंजन लगाया गया है जिसके जो फैन होते हैं वो बाहर के साइड होते हैं। इसमें तीन फैन लगाए गए हैं जो जबकि जो टर्की का ड्रोन है टी वी टू, इसमें केवल दो ही फैन लगाए गए हैं। हालांकि यहाँ पर टर्की का कहना था कि ये दुनिया का सबसे एडवांस ड्रोन है जो कि टर्की ने बनाया है और इसी चीज़ को देखकर भारत ने टर्की के जो ड्रोन हैं उन्हें खरीदने की इच्छा जताई थी, लेकिन जो टर्की था उन्होंने इस ऑर्डर को रिजेक्ट कर दिया और अपने जो ड्रोन हैं वो भारत को देने की अपेक्षा पाकिस्तान को देना ज़्यादा बेहतर समझा। हालांकि इसी का एक कड़ा जवाब देते हुए भारत ने टर्की से कहीं ज़्यादा एडवांस ड्रोन बना लिया है जिसका नाम है तपस। तपस ड्रोन में टर्की के ड्रोन की अपेक्षा ज़्यादा पावर वाला इंजन लगाया गया है जो कि तकरीबन एक सौ तीस से लेकर एक सौ अस्सी वाट का पावर जनरेट करेगा। यह ड्रोन पैंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर अठारह घंटे तक घूम सकता है और ये एक बहुत ही लंबा समय है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई है, क्योंकि इस ऊंचाई पर ज़्यादातर कॉमर्शियल प्लेन चलते हैं। तो यहाँ पर ये इस ड्रोन के लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा रडारों से बच पाएगा। तपस ड्रोन वास्तव में साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से एक हज़ार किलोमीटर तक की रेंज वाले दुश्मन को अटैक कर सकता है और उसको नस्ते नाबूद कर सकता है। इस ड्रोन का खुद का वजन अठारह सौ किलो का है, लेकिन ये अलग से ढाई सौ किलो तक का पेलोड कैरी करके ले जा सकता है, मतलब मिसाइल वगैरह ले जा सकता है और जो दुश्मन है उस पर अटैक कर सकता है। जबकि दूसरी तरफ अगर हम टर्की के ड्रोन टी बी टू को देखें तो इसकी कैपेसिटी केवल डेढ़ सौ किलो की ही है। भारत का ये जो ड्रोन है वो दुश्मन देश के जो टैंक हैं उनको नष्ट करने के काम में आएगा और इसीलिए इस चीज़ को देखते हुए डी आर डी ओ ने इसमें चार चार हार्ड पॉइंट लगाए हैं। अब अगर यहाँ पर आप हार्ड पॉइंट नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि जैसे कि आपने फाइटर जेट वगैरह में देखा होगा कि नीचे की ओर जो मिसाइल वगैरह अटैच होती हैं तो वो जो अटैच करने की जगह होती है उसे ही हार्ड पॉइंट कहा जाता है और वही जो जगह है डी आर डी ओ ने इस ड्रोन में चार चार लगाई हुई हैं। यहाँ पर जो ये ड्रोन है वो इस प्रकार मिसाइल को अटैच करके दूसरे देश के टैंक पर अटैक कर सकता है। हालांकि दुश्मन देश के टैंकों को नष्ट करने के लिए भारत ने पहले से ही एक बहुत ही एडवांस मिसाइल डेवलप करके रख ली है जिसका नाम है हेलिना मिसाइल। इस मिसाइल का वजन केवल और केवल पचास किलो है और तपस ड्रोन में ऐसी ऐसी सात मिसाइल को अटैच करके और चाइना पाकिस्तान जैसे देशों के टैंकों पर अटैक किया जा सकता है और उनको नष्ट किया जा सकता है। इस ड्रोन में एक अलग तरीके के नेविगेशन सिस्टम को इंस्टॉल किया गया है। जैसे कि आपको शायद पता होगा कि दुनिया के जितने भी ड्रोन हैं, चाहे वो तुर्की का ड्रोन हो, ईरान या फिर अमेरिका, सारे जी पी एस सिस्टम का उपयोग करके अपने टारगेट पर अटैक करते हैं और इसी की वजह से इसका जो सारा डेटा है वो अमेरिका के पास पहुंच जाता है। तो ऐसे में भारत ये नहीं चाहता कि जो भारत का पर्सनल डेटा है वो अमेरिका के पास जाए, इसीलिए जो तपस है वो इसरो की गगन सैटेलाइट से कनेक्ट होगा और इसरो की जो गगन सैटेलाइट है वो तपस को सारा डेटा देगी जिसके आधार पर ये अटैक कर पाएगा। तो यहाँ पर ये भी एक बहुत ही एडवांस और खुफिया टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से जो हमारा डेटा है वो सारा का सारा भारत में ही रहेगा और भारत पूर्णतः आत्मनिर्भर हो जाएगा इस मामले में ही, और हमें जी पी एस का उपयोग नहीं करना पड़ेगा। गगन इस ड्रोन के ऊपर एक रडार लगाया गया है जो कि गगन सैटेलाइट से कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर जो सैटेलाइट है वो सारा डेटा इस ड्रोन में भेज देगी और उस डेटा के आधार पर ही ये ड्रोन दुश्मन पर अटैक कर पाएगा। इसके अलावा इस ड्रोन में नीचे की साइड में थर्मल कैमरा और नाइट विजन कैमरा भी लगाए गए हैं, जिसकी वजह से यह जो ड्रोन है वो किसी भी छुपे हुए इंसान को या फिर रात के समय में भी चीज़ों को देखकर अपने टारगेट को पहचान कर उस पर अटैक कर सकता है। दूसरी चीज़ की इस ड्रोन में लेजर सिस्टम भी इंस्टॉल किया गया है, जिसकी वजह से ये जो ड्रोन है वो लेजर के माध्यम से भी किसी टैंक पर अटैक कर सकता है या फिर दुश्मन देश की किसी और जो चीज़ है उस पर अटैक कर सकता है। हालांकि भारत ने ये ड्रोन इसीलिए बनाया है ताकि भारत ड्रोन की फील्ड में भी आत्मनिर्भर हो सके और भारत को ड्रोन के लिए किसी के सामने झुकना ना पड़े और साथ ही साथ भारत चाइना और पाकिस्तान जैसे देशों को मुंह तोड़ जवाब दे सके। हालांकि अब आपका क्या कहना है इस मेड इन इंडिया तपस पर, आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। एंड वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।